वही गुरु जी का खालसा वही गुरु जी की फते श्री गुरु ग्रन सहेब जी ते आधारित शबद गुरु संकल्प ते महत्ता डॉक्टर हबन सिंग चावला जी दा लिख्या होया लेख है मैं आर विंदर को और उना दी बेटी इस विचली अन्मोल जान का री तो अड़े सब तक पहुंचान दी एक छोटी जई कोशिश कर रही है डॉक्टर हबन सिंग चावला एक बहुत उग्ये विद्वान अते इतहास कार सन वहे गुरुजी दी किर्पा सदका जीना नू गुरु कार्वी सेवा करंदा मौक्पा मिलिया डॉक्टर चावला ने गुरु ग्रंट साहिब जी वरगे महान ग्रंथदा लाड़ फाड़के अपनी सारी जिंदगी उस दे ग्यान दे प्रकाश वीच रोशन कीती अते इस विचले संदेश नू कई किताबां दे रचनावा राही साड़े सब तक पहुंचान दी कोशिश भी कर दे रहे ताकि असी वी इस ग्यान दे प्रकाश वीच अपना जीवन रोशना सकिये शबद गुरू संकल्प ते महत्ता गुरू ग्रंथ साहिब जी सिख तरम दा अध्यात में ग्रंथ है गुरू ग्रंथ साहिब दा पहला प्रकाश सान 1604 इस वीच श्री हर मंदर साहिब इखे कीता गया 308 इस वीच गुरू गुबिन सिंग जी महराज ने शबद गुरू गुरू ग्रंथ साहिब जिनों गुर्टा गद्धी प्रदान करके सदीव कारलेई गुरू पंथनों शबद गुरू दे लाड़ लगा दिता श्री गुरू ग्रंथ साहिब तरम मुलक ग्रंथ है दर्शन मुलक ग्रंथ नहीं तरम मुलक ग्रांथ वीच दर्शन शामिल होंदा है पर जरूरी नहीं कि दर्शन मुलक ग्रांथ वीच तरम शामिल होवे गुरु ग्रांथ सहिब जी दा अधार शबद है दूज्य अर्थां वीच ए शबद ही गुरबानी है जिस बारे गुरु अमर्दास जी पात्षा दा है इकका बाणी इक गुर इकको शबद विचार अपनिया चार उदासियां समें सिद्धा नल होई गोश्टी विच सिद्धा ने गुरु नानक देव जी नू प्रश्न कीता कमण मूल कमण मत वेला तेरा कमण गुरु जिस का तु चेला सिद जानना चाउंदे सान की गुरु नानक देव जी दा गुरु कौन है ते ओ किसदे चेले हन गुरु नानक देव जी दा उत्तर सी के पवन अरम सत्गुर मत वेला शबद गुरु सूर्थ तुन चेला शबद गुरु सीखदा मार्ग वी है ते मनजिल वी दे रैबर या अगवाई करण वाली नहीं केवल शब गुर् नो सब के वेखदा, जेता जगत संसार, डिठ्थे मुकत न हो वई जिच्चर सबद न करे विचार. गुर् बानी वीच शबद ही ब्रह्म है, शबद ही सरगुण, ते शबद ही निर्गुण है. गुर्मत वीच शबद ही बानी, ते बानी ही शबद है. शबद बाणी ते गुरू सारे ब्रह्म दे प्राईवा चीहन बाणी गुरू गुरू है बाणी विच बाणी अम्रित सारे गुर्बाणी कहे सेवक जन मानने पर तक गुरू निस्तारे शबद नो बार्णी वज़ों जो विस्थार गुरु गुरंत सहजी विच प्राप्त है वो होर किसे तरम चिंतन विच नहीं सब्दे ही नाउ उपजे सब्दे मेल मिलाया बिन सब्दे सब जग बौराना बिर्था जनम गवाया अमरित एको सब्द है नानक गुर्मुख पाया गुर्बानी सिखा द्यातमवाद दी नीम वी है अते आखरी सिखर वी इडूंगे अनुभव दी प्रक्रिया विच्चो लंग के ही वजूद वी चाउंदी है बाणी कार गुरु सहबान अते पक्ता ने खुद इस ताथ दी गवाही परी है कि बाणी कोई साधारन वस्तूजा कविता नहीं सगो एता रब्भी कलाम है जो इलाही हुकम दौरा ही नाजल होंदा है इसे नू तर्मचारी तूर दरगाहों नाजल होई रचना दा नाम दिन देहान जैसी में आवे खसम की बाणी तैसरा करी ग्यान वे लालो सद्गुर की बाणी सत सत कर जानों गुर सिखो हर करता आप मोहों कडाई अथवा हाँ आपो बोल न जानदा मैं कहया सब हुकमाओ जियो बाणी ब्राम दी शबद अभी व्यक्ति है ए बाणी रब्बी ज्यान नू प्रकाश्मन करन दा माध्यम है सारी बाणी ब्राम दा ही वर्णन है कबीर जी फर्माउं देहन लोग जाने ए गीत है एतो ब्रम बिचार गुर्बाणी दी तरम द्रिष्टी समू मुखियत लोग ही तैशी है इस दा मकसद किसे एक विशेश वर्ण जा वर्ग दे लोगानू नहीं सगो समुच्ची मनुखतानू तरम दा कल्यान का रिमार्ग दिखाउना है इसे लई गुर्बाणी सरल विदी राही निश्ची तर्थंदा संचार कर दी है गुरू अमर्दास जी दे बचन हन जगत जलंदा रख ले अपनी किर्पातार जित द्वारे उबरे तित्ते लेहो उबार गुरू दे बोल गुरू दे बचन गुरू दे शबद सरब सांचियां कदरां कीमता नू द्रिड करवाऊंदे हन इना दा मूल बल अपने आपनू समझन अते मनुखी किर्दार नू सुधारन वाल है मन तू जोद से रूप हैं अपना मूल पच्छान मन हर जी तेरे नाल है गुर्मती रांग मान फरीदा बुरेदा पला कर गुस्सा मन नहंडाए देही रोग ना लग गई पल्ले सब किछ पाए गुर्मत विचारता रदा मुखाशा संसार दे वीच पसरे होई जात वरंदे पेदपाव फोकट कर्मकार्ण विखावे दी पूजा अरचा ते हॉम में हंकार नो त्याग के इक नरोवा ते गतिशील समाज उसारन वाल है गुर्बाणी अर्थात शबद गुरू इक जेहा संसार है जिजिया जड़ां से दीवता विच हन ते ए सच ते अधारित है गुरू गुर्बाण साहिब जी दे मुडले बोल हन आद सच, जुगाद सच, हैबी सच, नानक होसी भी सच गुरू गुर्बाण साहिब जी विच कूल पैंती महापुर्शा दी बाणी दर्ज है छे गुरू सहबान 15 पगत 11 पट अते तिन गुरू कारदे निकट वर्ति सिख शामिल सान जीना 15 पगतां दी बाणी गुरू ग्रण सहिब जी विच दर्ज है ओहन पगत कबीर जी, पगत रविदास जी, पगत नाम देव जी, तिरलोचन जी पगत बेनी, सधना, जयदेव, पीखन, सैन, पीपा, तन्ना, रामानन, पर्मानन, सूर्दास अते बाबा फरीद जी छे गुरु सहबान हन गुरु नानक देव जी गुरु अंगत देव जी गुरु अमरदास जी गुरु रामदास जी गुरु अरजन देव जी अते गुरु तेग भादुर जी सिख तरम दाय मनना है कि दसां गुरुआं विच इकको ही जोद प्रकाश मान सी सत्ता बल्वांडी संबंध विच लिख दे हन जोत उहां जुगत साय सहकाया फेर पल्टी है इस विचार तारादा आरम गुरु नानक देवजी दे समय तो ही हो गया सी पाई गुर्दास जी अपनी पहली वार दी पंतालिमी पौडी विच लिख दे हन थापया लहना जीम दे गुरियाई सिर्च छत्र फिराया जोती जोत मिलाए के सत्गुर नानक रूप वटाया एही कारण है कि गुरु गुर्द साहिब नू दसां गुरुआं दी आत्मक जोत करके मन्या अते सत्कार्या जान्दा है गुरु गुर्द साहिब विच कूल 5894 शब्धन ये सारी बाणी कत्ती रागा विच दर्ज है एक पार्ती विद्वान ने इस गुर्द नू दे ग्रेटेस्ट बुक ओफ सेंथेसिज करके लिख्या है गुरु गुर्द साहिब जी दी बाणी नू इकत्तर करन अते संबालन दा काम गुरु नानक देव जी दे समय तो ही शुरू हो गया सी आप जो बाणी उचार दे सान उसनू इक पोथी विच लिख के अपने कोल रख लिया कर दे सान पाई गुर्दाज जी दियां इपंक्तियां इस गाल्दा ठोस प्रमान हन कि जदो आप इसलामी देशां दे दोरे ते गए ताँ आप जी द्वारा रची बाणी दिये पोथी आप जी दे कोल ही सी ग्यान चर्चा दोरान उत्थों दे मुला मौलाने आते काजियां ने पुछिया पुछन फोल किताब नू हिंदू वड़ा के मुसलमन नोई बाबा आखे हाजी या शुबमला बाजो दोनो रोई करतार पूर साहिब रेंदियां जदो गुर नानक पात्षादा साचखन प्यानना करन दा समय आया ताँ आप जी ने गुर गद्धी देन समय ए पोथी पाई लेना जीनू सोंप दिती इस तरह पहले गुरु जी दी बाणी गुरु अंगद देव जी कोल अते फिर हर काया दे पल्टन समय ए बाणी तीजे चौत्थे अते पंजबे गुरु गुरु अर्जन देव जी तक पहुँच गई पक्तान दी बहुती बाणी गुरु नानक देव जी याते गुरु अमर्दास जी नहीं कत्तर कीती सी सारी बाणी नू गुरु ग्रांट साहिब दे रूफी संकलित करन दा कारज सान सोलां सो इक इस्वी विच रामसर दे स्थान ते आराम्भ होया सी ये सारा कारज गुरु अर्जन देव जी दी निगरानी थले होया ये नू संपूरन होन विच तिन साल दा समा लगगा गुरु ग्रांट साहिब जी दा पहला प्रकार सिरी हर्मंदर साहे विखे पादों सुधी पहली सम्मत सोलां सो इकाठ अर्थात सन सोलां सो चार इस्वी विच कीता गया गुरु ग्रांट साहिब जी विच नौवे पाथशा सिरी गुरु तेग बहादुर जी दिबानी गुरु गोबिन सिंग जी ने चड़ाई सी संपूर्ण होई इस बीर्णों ही दामदमी बीर्दा नाम दिता गया है इस बीर्दा प्रकाश उन हर गुर्द्वारे विच पूरी रहत मर्यादा नल किता जान्दा है अक्तूबर स्तारां सो आठ विच जदो गुरु गोबिन सिंग जी दा आखरी समा नेड़े आया वचन कीता ग्रंथ है गुरू लड़ पकड़ो अकाल आपस विच करना प्यार पंथ दे वद्देनों लोचना आग्या ग्रंथ सहेब दी करनी शबद दी खोजना गुरु महराजदा या देश है कि ओट अकाल दी पर्चा शबदा दीदार खाल सेदा जोती जोत समाउन तो पहला आप जी ने नंदेड विखे शबद गुरू गुरू ग्रंथ सहेब जीनों गुर्ता गद्दी देन समे सारे पंथ नों संबोधन कर दिया ए बचन कहे आग्या पई अकाल की तभे चलायो पंथ सब सिखन को हुकम है गुरू मानियो ग्रंथ गुरू ग्रंथ जी मानियो प्रगट गुरां की दे जो प्रब को मिल बोच है खोज शबद में ले वही गुरू जी का खालसा वही गुरू जी की फते